Hello friends, welcome to NewAgeGuru. और आज मैं बहुत दिनों के बाद आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आज का ये वीडियो जो है कोई भी प्रश्नोत्तर वाला वीडियो नहीं है, कोई भी एमसीक्यूज़ वाला वीडियो नहीं है, बल्कि एक मेरा संदेश है आप लोगों के लिए। और मैंने इस वीडियो के द्वारा कोशिश की है कि आप लोग अपनी पढ़ाई को जारी रख सकेंगे। तो दोस्तों, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ, इसीलिए आप लोगों के सामने आज मैं रूबरू हुआ हूँ। और वो मुद्दा कुछ नहीं है बल्कि आप लोगों की पढ़ाई और Berojgari का है। दोस्तों, आजकल सभी लोग जो है कोरोना के डर से या सरकार के आदेश से या दोनों ही कारणों से घर पर हैं। और थोड़ा बहुत डर तो कोरोना का होना ही चाहिए, क्योंकि यह एक जानलेवा बीमारी है। लेकिन क्या इस डर से हम लोग डिप्रेशन में चले जाएं या पढ़ाई लिखाई बिल्कुल ही छोड़ दें? क्योंकि कोरोना से बचेंगे तभी तो पढ़ाई होगी, यही सभी लोगों के मन में सोचना है। तो क्या कोई इतना भी निराशावादी हो सकता है कि केवल एक बीमारी के कारण जो है अपनी पूरी पढ़ाई को छोड़ दे, अपने पूरे करियर को छोड़ दे और ये मान ले कि कोरोना से बचेंगे तभी पढ़ाई होगी? हम लोगों को आशावादी बनना है, ठीक है। और ये जो बीमारी है ना कोरोना, ये पढ़ाई ना करने का बहाना भी बन गया है। घर पर रहो पर पढ़ाई नहीं करो, टीवी देखो, सोशल मीडिया पर दिन भर एक्टिव रहो पर पढ़ाई नहीं करो, क्योंकि कोरोना से तो मरना ही है। सभी लोगों ने यही सोच लिया है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। अब बात करते हैं कोरोना के अलावा एक और महत्वपूर्ण बीमारी की, जिसका नाम है Berojgari. बहुत ही घातक बीमारी है। नौकरी में भ्रष्टाचार, ये भी एक घातक बीमारी है। साफ सुथरी परीक्षा का आयोजन ना होना, ये भी एक घातक बीमारी है। पर इस पर किसी का भी ध्यान नहीं जाता है, क्योंकि इसका असर जो है बहुत ही धीमे धीमे हम लोगों के जीवन पर होता है। देखिए, मरना तो दोनों ही तरह से है, चाहे कोरोना हो चाहे Berojgari हो। अगर आप बेरोजगार रहेंगे तो समाज और कभी-कभी आपके परिवार वाले भी इतना ताना देंगे कि मरने की स्थिति भी आ जाती है। बहुत से लोग सुसाइड भी कर लेते हैं, लेकिन ऐसा कभी करना नहीं है। कोरोना से आप जो है एक बार मरेंगे, पर Berojgari आपको तिल तिल कर मारेगी, रोज मारेगी, बार बार मारेगी। साथ ही साथ इसका असर जो है आपके माता पिता पर होगा, आपके परिवार पर होगा, आपके जो आश्रित हैं उन पर होगा, और उनके सपने भी मरेंगे आपके साथ ही साथ। इसीलिए अभी भी आपके पास जो है भरपूर मौका है, भरपूर समय है। घर पर रहें, सुरक्षित रहें, टेंशन ना लें और जमकर पढ़ाई करें। कोरोना से बचाव के जितने भी उपाय हैं सभी को करें, ठीक है। भाप लें, काढ़ा पिए, इसके अलावा गरारा जरूर करें। तो अब बात करते हैं पढ़ाई की, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो भी व्यक्ति मौके पर चौका मारता है वही ऑफिसर बनता है। तो अभी से ही पढ़ाई पर ध्यान दें और भूल जाएं कोरोना को। सुरक्षित रखें अपने आप को कोरोना से। और आपके पास चार पाँच महीने BPSC की परीक्षा की तैयारी कर रहे हो या दरोगा का जो PT है वो भी होने वाला है, उसके लिए भी आपको दो तीन महीने का समय ज़रूर मिल जाएगा। और BPSC के लिए तो आपको चार से पाँच महीने का समय आराम से मिलने वाला है। और इस दरमियान अगर आप लोग अच्छी तैयारी करते हैं, कोरोना को भूल कर घर पर रहते हुए, सुरक्षित रहते हुए, तो आप एक अधिकारी ज़रूर बन सकते हैं।
और आपने अपने मन में जो अधिकारी बनने के लिए टाइम फ्रेम सेट किया है ना चार पाँच सालों का, जो कि सभी विद्यार्थी जनरली सेट कर लेते हैं कि अरे उसकी तैयारी तो चार पाँच सालों में हुई, उसकी नौकरी तो चार पाँच सालों में हुई, मैं कौन सा तीर मार लूँगा, उसको भी अपने दिमाग से बिल्कुल हटा दें। फाइव इयर्स प्लान जो होता है, पंचवर्षीय योजना, उसको बिल्कुल ही हटा दें। अगर आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी करते हैं तो चार पाँच महीनों में आपकी तैयारी ज़रूर हो जाएगी, क्योंकि ये जो है अभी आपदा का समय जो है ये आप लोगों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है घर पे रह के अब बिना किसी डिस्टर्बेंस के पढ़ाई करने के। हाँ, बहुतों के साथ दिक्कत हो सकती है, थोड़ा बहुत टेंशन हो सकता है कि बीमारी है, बीमारी उसका कुछ ना कुछ असर तो मानव जीवन पे हो ही रहा है, तो वो कुछ टेंशन हो सकता है, लेकिन उसको हम लोग दूर कर सकते हैं केवल पढ़ाई के द्वारा, ठीक है। और अगर अभी भी आपको बात अगर समझ में ना आए तो एक बार अपने माँ बाप का या अपने आश्रित का जो भी आपके ऊपर डिपेंडेंट है उनका चेहरा ज़रूर देखना जब वो सो रहे हों, ठीक है। और ये ज़रूर महसूस करना कि कितनी उम्मीदें हैं उन्हें आपसे। कोरोना तो आपको एक बार मारेगा, लेकिन Berojgari क्या है, स्वीट पॉइजन है जो आपको बार बार मारेगी और आपको रोज़ मारेगी। तो सोचना ज़रूर। धन्यवाद दोस्तों, मैं भी कल से अपना क्लास जो है शुरू कर रहा हूँ। कल से आपको प्रश्न उत्तर का जो है वीडियो मिलना शुरू हो जाएगा, एमसीक्यूज़ का वीडियोज़ मिलना शुरू हो जाएगा। इसका मैं नोटिफिकेशन एक अलग से दे दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।